ओके, alphabets के phonics sound एग्जैक्टली कैसे प्रोनाउंस करने हैं ये जानने के लिए वीडियो एंड तक ज़रूर देखिए। Hello dear parents, welcome back to my channel Life Simplified by Sarika. LKG class की अगर हम बात करेंगे तो Lkg क्लास के सिलेबस के रिगार्डिंग हमने अब तक देख लिया। लेटर्स की इंट्रोडक्शन एंड राइटिंग हमने दोनों देख लिया है। ओके, जब बच्चों को ये परफेक्ट आ जाएगा alphabets introduction and writing both randomly and sequentially, जब बच्चे परफेक्ट करेंगे तभी हम आगे की स्टेप लेंगे जो है phonics साउंड का इंट्रो। तो ये phonics साउंड जहाँ तक मैंने सिलेबस अब तक का देखा है Lkg एंड यूकेजी, मतलब junior KG and senior KG का सिलेबस मैंने जितना देखा है, क्योंकि अभी सीनियर केजी के videos बनाने हैं तो उसके नोट्स में निकाल रही हूँ, इसलिए उसका सिलेबस मैं देख रही हूँ। तो अब मुझे ये ध्यान में आया है कि ये phonics है ना, ये बेस है बच्चों का, जो भी आगे का है ना सिलेबस उसका ये बेस है phonics. तो इसको हम ना पेशेंस के साथ बच्चों को पढ़ाएंगे। ओके, क्योंकि क्या होता है अब तक बच्चों ने कैसे पढ़ा है, A for apple, A for ant, B for ball, and now suddenly हम ऐसे बोलेंगे ए सेज एह, बी सेज ब, वो कंफ्यूज हो जाएंगे क्योंकि ये नई लैंग्वेज है उनके लिए। ओके, ये साउंड्स एंड ऑल ये उनको समझ में नहीं आता कि ये हम ये, हम ये क्यों सिखा रहे हैं, क्योंकि उन्हें आगे जाके ये प्रोनाउंसिएशन में हेल्प करेगा, ये उनको नहीं पता। तो थोड़ा सा काम होना पड़ेगा मेरे एक्सपीरियंस के अकॉर्डिंगली, क्योंकि स्प्रू बहुत क्विक लर्नर है, उसको इतना टाइम नहीं लगता मुझे सिखाने में, लेकिन phonics सिखाने में मुझे उसको बहुत वक्त देना पड़ा, क्योंकि हार्शली कुछ नहीं हो पाता, फिर बच्चे डरते हैं, नया कुछ सीखने से ही डरते। अगर मैं उस पर चिल्लाऊंगी <laughs> तो वो बैठेगी ही नहीं स्टडी के लिए। ओके, सो हैव पेशेंस, हमें फुल ऑन पेशेंस के साथ ही ये phonics सिखाना है क्योंकि ये बेस है। ओके, सो अब हम क्विकली देख लेते हैं स्पृहा का डेमो phonics sound का। एक minute.
S says A, B, B says B, C says K,
hmm. hmm.
Then the says D,
Yes. hmm.
E says A, F says
hmm. hmm.
G says G,
hmm.
H says
hmm.
I says E, J says J, K says K, L says L, M says M, N says M, O says A,
हाँ, J. hmm. hmm. hmm.
P says P, Q says Q, R says R, S says S, T says T, U says O, म्हणजे up.
hmm. hmm. Hmm, let it be. V, V.
V says W.
Hmm, हाँ।
W says W. Y says Y. J says Z.
ओके, तो जो साउंड हम सिखाते हैं बच्चों को वो बेसिक साउंड्स होते हैं, एडवांस साउंड हमें अभी नहीं सिखाने हैं बच्चों को। ओके, सो फॉर एग्जांपल मैं बोलूँगी ए का साउंड हम सिखाते हैं ए, क्योंकि हमें A for apple, A for ant हम कैसे प्रोनाउंस करते हैं ए, इसलिए हम ए का साउंड ए ऐसे सिखाते हैं। तो ए का साउंड आ, ए, ऑ, ये सभी होते हैं ए के साउंड्स। लेकिन अभी बच्चों को कौन सा है बेसिक साउंड ए, तो सिर्फ एक ही साउंड हमें सिखाना है बच्चों को। वैसे ही same goes for I, I का साउंड आई भी होता है, ई भी होता है, लेकिन हम ई क्यों सिखा रहे हैं बच्चों को? आई फॉर आइसक्रीम ये हमने लिया है, I know that, लेकिन आई का साउंड ई सिखाना क्यों इम्पोर्टेंट है? क्योंकि अब नेक्स्ट स्टेप हम करेंगे रीडिंग की, तो उसमें आएगा आई एस इज. तो जब आई देखेंगे तो बच्चों को उसका साउंड मेमोरी में आना चाहिए ई, क्योंकि तब वो उनको रीडिंग में हेल्पफुल रहेगा। अगर हम उसका साउंड उन्हें आई सिखा देंगे तो वो रीड के आईज ऐसे हो जाएगा वो, तो इसलिए उनको कंफ्यूजन नहीं देना है, इसलिए हम सिर्फ बेसिक सिंगल सिंगल साउंड सिखा रहे हैं बच्चों को। वोवेल्स के साउंड तीन या चार होते ही हैं पर लेटर के, लेकिन हम सिर्फ सिंगल साउंड इंट्रोड्यूस कर रहे हैं क्योंकि जूनियर केजी में टू लेटर वर्ड का रीडिंग है, अभी स्टार्ट होने वाला है, two letter and three letter both. यहाँ पे ओके स्पृहा, अभी मम्मा आपको साउंड बोलेगी एक एक लेटर का, आपको वो लेटर दिखाना है मम्मा को। Okay done, yes.
Okay. One.
Letter says
H.
very good. Which letter says E?
I.
E, E, very good girl. Which letter say A?
A.
Very good girl. Which letter says K?
K.
Hmm. हाँ, correct.
J.
And
C.
very good. Give me a high five. Which letter says D?
G.
D.
D.
बोलो ना लेटर का नाम। D.
D.
Very good. Which letter says G?
G. G.
Very good. Then which letter says W?
Okay, तो ये जो phonics sound है ये हम विथ एक्शन भी सिखा सकते हैं।
J.
तो विथ एक्शन सिखाने का फ़ायदा क्या होता है, जब बच्चे किसी लेटर का साउंड भूल जाते हैं तो उनको अगर याद दिलाना है तो हम वो एक्शन कर सकते हैं जिससे बच्चों को वो क्विकली याद आ जाता है लेटर का साउंड।
Yeah. Okay, which letter says Very good. बोल ना लेटर का नाम बोल। Very nice. Then which letter says?
ओके, सो ये phonics sound with action ये video मैं अलग से अपलोड करने वाली हूँ कल, क्योंकि इस वीडियो की लेंथ बहुत ज़्यादा हो रही है इसलिए।
Yes. Then which letter says Y? हाँ, correct. Which letter says?
ओके, तो यो, वो वीडियो भी चेक कर लीजिएगा।
A says A, B says B, C says K, D says D, E says A, F says F. यहाँ से हमें एयर ब्लो करनी है in between our teeth. F का फ नहीं बोलना है, ओके। जी सेज ग, एच सेज ह, सिर्फ एयर एयर है ये, ह नहीं है, okay. I says E, J says ज, के सेज क, एल सेज ल, ल नहीं बोलना है, ओके। क्योंकि कीबोर्ड में ऐसे लिख नहीं पा रही हूँ इसलिए ये ऐसे म न ल ये लिखा है, लेकिन उनका प्रोनाउंसिएशन आपको क्लियर करा के दे रही हूँ। M says M, N says N, O says uh, P says प, क्यू सेज क्व, R says R, S says S, T says T, U says अ, V says V, W says व, X says X, Y says Y, Z says Z.
So अगर आपको phonics का ये video पसंद आया होगा तो please like, share and subscribe. Thank you.
Bye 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 bye.
इतो बाय बाय। छान क्यूटी स्माइल देकर बता ना।